हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप EDUCATION में स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बाल विकास और शिक्षा शास्त्र के महत्वपूर्ण एमसीक्यू प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता माना जाता है? प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में इनमें से कौन सी सबसे महत्वपूर्ण विशेषता माना जाता है? पहला है पढ़ाने की उत्सुकता, दूसरा है धैर्य और दृढ़ता, तीसरा है शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, और चौथा है अति मानक भाषा में पढ़ाने की दक्षता। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन धैर्य और दृढ़ता। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में धैर्य और दृढ़ता विशेषता का होना सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। अगला प्रश्न है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। पहला है विद्यार्थियों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना, विद्यार्थियों में सामाजिक जागरूकता का विकास करना, विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करना, जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर। अगला प्रश्न है, शिक्षण का सत्तावादी स्तर है। पहला ऑप्शन है शिक्षक केंद्रित, दूसरा ऑप्शन है छात्र केंद्रित, तीसरा है प्रधान अध्यापक केंद्रित और चौथा है अनुभव केंद्रित। तो इसका सही आंसर होगा पहला ऑप्शन शिक्षक केंद्रित। शिक्षण का सत्तावादी स्तर है शिक्षक केंद्रित। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में निर्दिष्ट किया गया है। कक्षा एक से पाँच तक यदि प्रवेश दिए गए विद्यार्थियों की संख्या 200 से अधिक है, विद्यार्थी अध्यापक आवश्यक अनुपात होगा। विद्यार्थी और अध्यापक का अनुपात क्या होना चाहिए, यह शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में किस प्रकार निर्दिष्ट किया गया है यदि विद्यार्थियों की संख्या 200 से अधिक होने पर? ऑप्शन ए है 30 बच्चों में एक शिक्षक होना चाहिए, 40 बच्चों में एक शिक्षक, 45 बच्चों में एक शिक्षक, 50 बच्चों में एक शिक्षक। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन 40 बच्चों में एक शिक्षक का होना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक के लिए न्यूनतम कार्य घंटे प्रति सप्ताह निर्धारित किए गए हैं। एक सप्ताह में एक शिक्षक को कितने घंटे कार्य करना है, यह शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में किस प्रकार निर्धारित किया गया है? पहला ऑप्शन है 40 घंटे, दूसरा है 45 घंटे, तीसरा है 50 घंटे और चौथा है 55 घंटे। तो इसका सही आंसर होगा 45 घंटे। एक शिक्षक को एक सप्ताह में 45 घंटे न्यूनतम कार्य करना आवश्यक है। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में एक अध्यापक को निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा?
पहला ऑप्शन है विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित होना होगा। दूसरा है पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा। तीसरा है संपूर्ण पाठ्यक्रम निर्धारित समय पर पूरा करना होगा। और चौथा है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर उपरोक्त सभी। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार एक अध्यापक को नियमित रूप से स्कूल पर उपस्थित होना होगा, पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा और पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना भी उनका दायित्व है। अगला प्रश्न है, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है। पहला ऑप्शन है नवीन ज्ञान की खोज, दूसरा है शैक्षिक परिस्थितियों में व्यवहार विज्ञान का विकास, तीसरा है विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना और चौथा है उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा ऑप्शन, क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। अगला प्रश्न है, यदि छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करेगा तो छात्र में पहला है शारीरिक शक्ति बढ़ती है, मानसिक शक्ति बढ़ती है, परिश्रम करने की भावना जागृत होती है और चौथा है आत्मनिर्भरता पैदा होती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन फोर, आत्मनिर्भरता पैदा होती है। अगला क्वेश्चन है, स्मिथ ने शिक्षण की त्रिध्रुवीय प्रक्रिया में कार्यवाहक माना है। स्मिथ के द्वारा शिक्षण की त्रिध्रुवीय प्रक्रिया में किसे कार्यवाहक माना गया है? अभिभावक को, शिक्षक को, शिक्षार्थी को, पाठ्यक्रम को। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन शिक्षक को। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान में किसके लिए निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है? सभी के लिए, चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए, सभी छात्रों और प्रौढ़ों के लिए, सभी नागरिकों के लिए। तो इसका सही आंसर होगा दूसरा ऑप्शन, चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों के लिए भारतीय संविधान में निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा है। अगला प्रश्न है, शिक्षक को गृह कार्य की जांच करनी चाहिए। पहला ऑप्शन है कभी-कभी, दूसरा है कभी नहीं, तीसरा है नियमित और चौथा है जब छात्र कहे। तो इसका सही आंसर होगा नियमित। एक शिक्षक को गृह कार्य की जांच नियमित करनी चाहिए। अगला प्रश्न है, बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए आप कौन सी विधि का चयन करेंगे? पहला ऑप्शन है बच्चों को पढ़कर आने को कहेंगे और प्रश्न पूछेंगे। दूसरा है स्वयं गतिविधि करेंगे और बच्चों को बताएंगे। तीसरा है आप गतिविधि में बच्चों को शामिल करेंगे। चौथा है बच्चों को स्वयं गतिविधि करने के लिए देंगे। तो इसका सही आंसर होगा चौथा ऑप्शन, बच्चे को स्वयं गतिविधि करने के लिए देंगे, इससे बच्चों की रुचि में वृद्धि होगी। अगला प्रश्न है, शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता में विकास करती है, यह कथन किसका है? स्वामी विवेकानंद जी का, स्किनर का, पेस्टालॉजी का, रविंद्रनाथ टैगोर का। तो इसका सही आंसर होगा पहला ऑप्शन स्वामी विवेकानंद जी का।
शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित क्षमता का परिपूर्णता में विकास करती है, यह कथन स्वामी विवेकानंद जी का है। अगला प्रश्न है, शिक्षण से अभिगम पर बल देने वाला परिवर्तन हो सकता है। पहला है परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, और चौथा है अग्र शिक्षण की तकनीक अपनाकर। प्रश्न में कहा गया है शिक्षण से अभिगम पर बल देने वाला परिवर्तन, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन दो, बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर शिक्षण से अभिगम पर बल देने में परिवर्तन हो सकता है। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, निम्न में से कौन सी प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है? समय सारणी और बैठक व्यवस्था में लचीलापन, दूसरा है केवल प्रस्तावित पाठ्य पुस्तकों पर आधारित अनुदेश, तीसरा है परीक्षार्थियों में अच्छे अंक प्राप्त करने पर बल, और चौथा है बार बार ली जाने वाली परीक्षाएं। तो इसका सही आंसर होगा पहला ऑप्शन, समय सारणी और बैठने की व्यवस्था में लचीलापन प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।